लेकिन सोचिए फिर भी कि पत्रकारिता सत्ता के खिलाफ होनी चाहिए। मैं देख रहा हूँ कि मेरे कुछ खलियर जो दोस्त हैं, वो अलग-अलग चैनल में काम कर रहे हैं, वो सोशल MEDIA पर नैरेटिव करते हैं। पत्रकारिता तो सत्ता के खिलाफ है। ये अपना जो कहते हैं ना, अपने पाप को ढकना चाहते हैं, सत्ता के खिलाफ है।
हम्म। नहीं नहीं मनीष जी, बिल्कुल मैं इस बात से एकदम सहमत हूँ कि पत्रकारिता सत्ता के खिलाफ होनी चाहिए, सरकार के खिलाफ होनी चाहिए, यानी उसका आलोचक उसको होना चाहिए। लेकिन इस, इसका मतलब ये थोड़ी कि चोरों का पक्ष लेना चाहिए, चोरों की जय जयकार करनी चाहिए, चोरों का डमरू बजाना चाहिए। ये किस, ये कौन सी पत्रकारिता है कि narendra modi के आप आलोचक हो जाइए, आप उनकी आलोचना करिए, ठीक है, लेकिन आप rahul gandhi का ढोल बजाने लगे, आप लालू यादव का ढोल बजाने लगे, आप तेजस्वी यादव का ढोल बजाने लगे, तो फिर वो पत्रकारिता नहीं है। ये तुम ये एक सिद्धांत को उसको, उसको इस्तेमाल करके तुम डकैती डालने निकले हो, लूटने निकले हो, लोगों को ठगने निकले हो। स-, स-, पत्रकारिता का सत्ता से कभी कोई संबंध नहीं रहता, हमेशा आलोचक होने चाहिए, वॉच डॉग उसको कहा जाता है। लेकिन इसके साथ ये थोड़ी जुड़ा हुआ कि तुम चोरों का पक्ष लेने लगो। यानी आप, आप तो मनीष जी क्राइम रिपोर्टिंग किए हैं, क्राइम रिपोर्टर हमेशा पुलिस की आलोचना करता है, पुलिस की कमियां ढूंढा करता है, लेकिन वो चोर की तारीफ थोड़ी करने लगता है कि ये गिरहकट बड़ा महान है, गिरहकट बड़ी मेहनत से पड़ा था और गिरहकट ने बड़ी मेहनत से जेब काट ली, बेचारा बड़े मुश्किल से अपना घर चला रहा था।
हम्म, हम्म।
ये काम नहीं करता क्राइम रिपोर्टर, पुलिस की खाल खींच लेता है, लेकिन वो चोर का महिमा मंडन, हत्यारे का महिमा मंडन, बलात्कारी का महिमा मंडन, डकैतों का महिमा मंडन, लुटेरों का महिमा मंडन ये नहीं करता। तुम लोग वो कर रहे हो। तो ये जो एक, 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 एक लाइन पकड़ ली कि सर, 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 पत्रकारिता को सरकार का खिलाफ होना चाहिए, लेकिन उसको पत्रकारिता को चोरों के साथ नहीं होना चाहिए, लुटेरों के साथ। शर्म आनी चाहिए। तो प्रधानमंत्री मोदी ने कही दिया कि इनको शर्म नहीं आती, जो सजा याफ्ता है उनका इंटरव्यू नाच, नाचते हैं तो सही में जाके नाचते हो उन डकैतों के आंगन में, और बाद में बताते हो कि नहीं पत्रकारिता को खिलाफ होना चाहिए। जलील अंजुम को शर्म नहीं आती, जिंदगी भर नौकरी करता रहा, कैसे आदमी के साथ करता रहा, बेचारा वो बिना वजह गाली खाता है इसके चक्कर में, तो छोड़ दीजिए उसको। <laughs> वो भी, वो भी रात में कोसता होगा कि कहाँ इसको नौकर धर लिया था, ये निकाल दिया ससुरे को, पांच साल बाद भी इसकी वजह से गाली आज भी खाता हूँ, तो अब ज्यादा उसके पीछे नहीं पड़ेंगे। लेकिन ये, ये इस तरह के चोरों के यहाँ नाचते हैं और बता रहे हम तो सरकार के खिलाफ है। सरकार के खिलाफ क्या होता है?
बिल्कुल। और ये इन बे, इन बेशर्म आपने याद है ना, गिराकटों की तारीफ नहीं करता, लेकिन ये थे ना जो बुरहान वानी को मास्टर का बाप बेटा और पता नहीं किस किस ढंग से आतंकवादियों का महिमा मंडन किया गया।
हम्म। हाँ, ये,
आज भी किया जाता रहा है कि इनका जो ही ये आतंकवादी, चाहे बाटला हाउस एनकाउंटर का आतंकी हो, इन सबको विक्टिम कार्ड के लिए खेला जाता है।
हाँ, हाँ। नहीं, या, याकूब मेमन, अफजल गुरु, अजमल कसाब, ये सब, सब तो इनके दामाद और जीजा और बहनों ही बने हुए हैं, सबके लिए नाचा करते हैं ये। तो ये, ये, इन्होंने एक वो एक, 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 एक सूत्र पा गए, उससे डकैती डालने निकल पड़े। कहते हैं सरकार का आलोचक होना चाहिए, सरकार का आलोचक होना चाहिए, लेकिन डकैतों का चौकीदार थोड़ी होना चाहिए।